नमस्कार दोस्तों, Employee Khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। छाया वर्मा राज्यसभा सद, सद, सदस्य ने यहाँ पर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भारत सरकार को एक पत्र लिखा है जो कि 21 एक 2022 को लिखा गया है। इसमें कर्मचारी Pension योजना 1995 के निवृत्त कर्मचारियों की Pension में वृद्धि के संबंध में यह पत्र लिखा है। पत्र में लिखा है कि विषय अंतर्गत लेख है कि eps 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति छत्तीसगढ़ राज्य के अध्यक्ष श्री एस एल सिद्दीकी एवं अन्य पदाधिकारी सदस्यगण ने मिलकर अवगत कराया है कि eps 95 पेंशनर्स को अत्यंत अल्प Pension मिलता है। वह न्यूनतम Pension मात्र एक हज़ार रुपये प्रति माह है, जिससे कि पति पत्नी दोनों का गुजारा होना आज की महंगाई में बहुत ही कठिन है और इस पेंशनर्स की हालत अत्यंत दयनीय है। पूरे देश में इनकी संख्या वर्तमान में पैंसठ लाख और छत्तीसगढ़ में लगभग अट्ठासी हजार है। इन्होंने समय-समय पर विभिन्न ज्ञापनों के माध्यम से विभिन्न संबंधित मंत्रालयों व अधिकारियों को भी इस संबंध में अवगत कराया है, लेकिन कोई संतोषजनक हल नहीं निकला है। अतएव आपसे अनुरोध है कि इनकी वृद्धावस्था को दृष्टिगत रखते हुए इनकी न्यूनतम Pension को कम से कम 7,500 प्रति माह बढ़ाने और महंगाई सूचकांक से जोड़ने पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करने का कष्ट करें, ताकि वृद्ध पेंशनर्स अपने जीवन के अंतिम दिनों को समाज पे सम्मानपूर्वक व्यतीत कर सके। इस तरह का एक पत्र यहाँ पर छाया वर्मा जी, जो कि सांसद सदस्य है राज्यसभा की, इन्होंने यहाँ पर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को 21 एक 2022 को लिखा है। I hope ये वीडियो जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा Employee Khabar चैनल के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।